इस वीडियो में हम बात करेंगे solana का और जीटो का। इनमें आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, कहाँ आपकी बाइंग हो गई, क्या कुछ आपको यहाँ टारगेट देखने को मिलेगा। देखिए, जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था solana का और जीटो का एंट्री लेवल, उस एंट्री लेवल के नियर अबाउट आपको इन दोनों के प्राइस मिल रहे हैं। तो ऐसे में क्या आपका ट्रेड प्लान होगा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अगर यहाँ पे हम solana के ओवरव्यू की बात करें तो करंट प्राइस आपको 85 के रेंज में देखने को मिलता है, 4% का डाउन ट्रेंड मूवमेंट है। अगर इसका हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 82 से लेके 89 के रेंज में देखने को मिलता है। मार्केट कैप 36 बिलियन का है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम 2 बिलियन के ऊपर है। अगर इसके हम सप्लाई की बात करें तो सर्कुलेटिंग सप्लाई 433 मिलियन की है, टोटल सप्लाई 567 मिलियन है, मैक्सिमम सप्लाई इन्फिनिटी है, मतलब टाइम टू टाइम मार्केट में सप्लाई आती रहेगी। अब देखिए, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जो आपकी बाइंग होगी solana में उसको आपने लॉन्ग टर्म के लिए रखना है। तो बहुत सारे लोगों का ये डाउट था कि लॉन्ग टर्म का मतलब क्या है, कितनी देर के लिए होल्डिंग करनी पड़ेगी। तो हम ऑलरेडी 2024 में चल रहे हैं, 2024 2025 दोनों बुलिश रहने वाला है। मतलब अगर आप मैक्स टू मैक्स अपनी होल्डिंग करेंगे तो दो साल के लिए, और मिनिमम इसी साल के आपको दसवें या ग्यारहवें महीने तक मार्केट में रिकवरी देखने को मिल सकती है स्ट्रॉन्ग वाली। तो एक दो साल के अंदर आपको फाइव एक्स से लेकर टेन एक्स का प्रॉफिट मिलेगा, आपने उसके लिए अभी बाइंग करनी है। बाकी अगर आप फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं solana के बारे में तो आप कॉइन मार्केट कैप पे या कॉइन गीको पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी जहाँ आप जाके इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल को ज्वाइन कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट के लिए। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है, पर काफ़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि एफ टी एक्स ने बैंक्रप्सी अपनी फाइल करी थी और उनके पास जो कॉइन और टोकन थे उनके पास मैक्सिमम solana था। तो जब वो अपने कॉइन को सेल करेंगे तो आपको solana में अच्छा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है, जो कि आपके सामने अभी आ रहा है। अब जब solana डंप होगा तो उसके साथ जीटो का भी प्राइस डंप होगा, तो ऐसे में आपको वरी करने की ज़रूरत नहीं है। ट्रेड सेटअप के अकॉर्डिंग आपने डीसीए करके अपने बाइंग का एवरेज करना है, फिर हम इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे। अब अगर यहाँ पे हम जीटो की बात करें कि जीटो में आपको कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है तो आप देख सकते हैं जीटो का करंट प्राइस आपको दो डॉलर के रेंज में देखने को मिलता है, 2.5% का डाउन ट्रेंड मूवमेंट है। अगर इसके हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 1.9 से लेकर 2.1 के रेंज में देखने को मिलता है। तो मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि 1.9 से लेकर 2 डॉलर के रेंज में आपकी पहली बाइंग हो सकती है। अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करें ये आपको 232 मिलियन का देखने को मिलता है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम 74 मिलियन की है, जो कि अभी बहुत कम है। सर्कुलेटिंग सप्लाई 115 मिलियन है, टोटल सप्लाई 1 बिलियन है। अब देखिए, इसकी टोटल और मैक्सिमम सप्लाई फिक्स होने की वजह से जैसे जैसे मार्केट में यहाँ पे रिकवरी होगी इसके प्राइस में आपको अच्छा पोटेंशियल देखने को मिल सकता है। और अभी इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो बहुत कम है, ट्रेडिंग वॉल्यूम भी बहुत कम है, तो कहीं ना कहीं आपको ग्रोथ यहाँ देखने को मिल सकता है। एक चीज़ मैं आपको और यहाँ क्लियर कर दूँ कि जितने भी प्रोजेक्ट बेयर मार्केट में आते हैं ये बुल मार्केट में अपना एक ऑल टाइम हाई रिकॉर्ड करते हैं। तो अभी जो आप बाइंग करेंगे जीटो में वो इसके ऑल टाइम हाई के लिए करेंगे, जो आपको 2024 लास्ट का मैंने आपको बताया या 2025 के नियर अबाउट आपको देखने को मिलेगा। इन शॉर्ट में मैं आपको बता दूं कि दो साल के अंदर अंदर आपको जितनी भी आपने बाइंग करी है वो सारे कॉइन और टोकन प्रॉफिट ही देंगे। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे और देखते हैं इन दोनों के चार्ट पैटर्न को। तो आप देख सकते हैं हमने solana का डेली टाइम इंटरवल लिया हुआ है। इसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया था कि यहाँ आपको एक डिसेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न फॉर्म होता हुआ देखने को मिलता है, जो कि बेरिश पैटर्न है। कल भी मैंने अपनी वीडियो में आपको बताया था कि जब तक देखिए हम इस चैनल में रहेंगे तब तक आपको यहाँ पे ये रजिस्टेंस और ये सपोर्ट का लेवल देखने को मिलेगा। पर यहाँ मैक्सिमम टाइम हमने इस सपोर्ट को रिटेस्ट करा है, जिस वजह से हमारा ये सपोर्ट का लेवल वीक हो गया है और इसके ब्रेकडाउन के बाद इसी को हम एज ए रेजिस्टेंस रीटेस्ट कर सकते हैं। अब देखिए अगर आप लॉन्ग टर्म विजन रखते हैं ना तो इसके नियर अबाउट हमारा एक सपोर्ट का लेवल निकल के आएगा और यहाँ पे आपने बाई करना है। आपका जो प्रॉफिट का लेवल है वो नब्बे डॉलर का और उसके बाद से पंचानवे डॉलर का हो सकता है। हम ऐसे एक चैनल में मूवमेंट देंगे। अब इस चैनल का भी मैं आपको एट the end बता देता हूँ कि जैसे ही हम अपने इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देंगे, इसके ऊपर अपनी होल्डिंग देंगे, मतलब अगर हमारी क्लोजिंग पंचानवे डॉलर के ऊपर होती है फिर आपके पास जो टारगेट आएगा वो 110 डॉलर का आएगा और उसके बाद से 120 डॉलर का आएगा शॉर्ट टर्म का। मतलब देखिए मैं अभी स्पेशली solana की बात कर रहा हूँ। solana फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, जितनी दफ़ा यहाँ पे करेक्शन लगता है आप अपनी बाइंग कर सकते हैं। जो भी नेगेटिव सेंटीमेंट बनते हैं मार्केट के वो शॉर्ट टर्म के लिए बनते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोगों को बेरिश किया जाएगा क्योंकि आने वाले टाइम में बुल मार्केट का स्टार्टअप हो रहा है। तो ऐसे में काफ़ी लोग अपने कॉइन को सेल करेंगे ये सोच के कि जितनी भी हमने क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट करी है वो बर्बाद है, और जैसे ही वो अपने कॉइन को सेल करेंगे वेल्स अपनी बाइंग करके और एकदम से बुल मार्केट का स्टार्टअप कर देंगे। तो अगर आप किसी कॉइन या टोकन में लॉस में हैं तब भी आपने अपने कॉइन को सेल नहीं करना, आपने मैक्सिमम उन कॉइन या टोकन की होल्डिंग करनी है लॉन्ग टर्म के लिए। अगर हम यहाँ पे इन शॉर्ट में समझें कि solana में क्या हो सकता है तो आपकी मैंने एंट्री बताई थी कि पहली एंट्री नब्बे के अराउंड होगी और दूसरी अस्सी डॉलर के नीचे होगी। तो अभी हम अस्सी डॉलर के नीचे नहीं गए हैं, तो आपने इसके नीचे अपनी सेकंड बाइंग करनी है। और इसके साथ ही मैंने आपको बताया था कि अगर आपने हाई रेंज में solana को बाय करा है तब भी आप एटी डॉलर के नीचे डीसीए कर सकते हैं। तो आपने इसके अकॉर्डिंग अपना ट्रेड प्लान डिज़ाइन करना है। जैसे ही रिकवरी स्टार्ट होगी, जिस हिसाब से आप डाउनफॉल देख रहे हैं, इतनी ही स्ट्रॉन्ग रिकवरी भी आपको देखने को मिलेगी। अब अगर यहाँ पे हम जीटो की बात करें तो जीटो में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सबसे पहले आपको डबल टॉप का फॉर्मेशन देखने को मिला है, जिस वजह से आपको डाउनफॉल देखने को मिला। अब क्या है कि हम यहाँ फॉलिंग चैनल को फॉलो कर रहे हैं, सेम फॉलिंग चैनल जैसा मैंने आपको solana में बताया। तो जब भी आपको ऐसा चैनल देखने को मिले तो आपको कंफर्म हो जाना है कि यहाँ पे आपको डाउन साइड के ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखने को मिलेंगे। मतलब इस लेवल से अगर हम बाउंस करेंगे तो हम जा सकते हैं यहाँ पे 2.1 तक। अगेन आपको यहाँ डाउनफॉल देखने को मिलेगा जब तक हम अपने इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट नहीं देते।
अब यहाँ पे एक जो मेजर इंडिकेशन होता है वो होता है 200 ईएमए का। अब अगर हमारी कैंडल की क्लोजिंग 200 ईएमए के ऊपर होती है, फिर आपके पास जो लेवल आएगा वो थ्री डॉलर का होगा, 3.5 का होगा, 4.2 तक का आपको यहाँ जो टारगेट का लेवल है वो देखने को मिलेगा। मतलब क्या है, अभी हम एक चैनल को रिस्पेक्ट करेंगे जिसमें कि हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस दो ट्रेंड लाइन होंगे। जैसे ही हमारे रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट होगा आपको मार्केट में रिकवरी देखने को मिलेगी और इस रिकवरी के बाद जो मैंने टारगेट बताए हैं आपको वो सारे रेंज मिलेंगे, थ्री डॉलर के ऊपर ऊपर के सारे आपके टारगेट होंगे। पर अगर आप अभी फर्स्ट टाइम एंट्री लेना चाहते हैं या फिर अगर आपने हाई रेंज में बाय करा है डीसीए करना चाहते हैं तो आपके पास लेवल होगा 1.5 का। इस रेंज में आके आप डीसीए कर सकते हैं। और अगर आपने मेरे अकॉर्डिंग फर्स्ट एंट्री जो 1.9 से लेके टू डॉलर के रेंज में ली है तो आपके पास जो दूसरा एंट्री का लेवल आएगा वो आएगा 1.5 का। अभी के लिए हमारा मेजर लेवल होगा 1.5 का और उसके बाद से हम देखेंगे कि इसका मूवमेंट क्या होता है। देखिए बीरिश मूवमेंट मुझे नहीं लग रहा है कि ज़्यादा देर तक चलने वाला है, मार्केट साइडवे में होगा या फिर डाउनफॉल होगा यहाँ पे, और डाउनफॉल भी कोई मेजर नहीं होगा क्योंकि अक्सर अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो फेब जन का जो महीना होता है इसमें आपको जो करेक्शन देखने को मिलती है मार्च तक मार्केट बेरिश होगा, उसके बाद से धीरे धीरे आपको बुल मार्केट का यहाँ स्टार्टअप देखने को मिलेगा। तो होप आपको यहाँ पे अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपने हाई रेंज में बाय कर लिया है फिर भी मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आपने लॉस बुक नहीं करना। आप रिकॉर्ड देख सकते हैं खोल के, जितनी भी कॉइन्स में डाउनफॉल होता है उसके बाद से उससे ज़्यादा का आपको पोटेंशियल वहाँ देखने को मिलता है। हैवी ग्रोथ की साइड में उन कॉइन्स और टोकन के प्राइस जाते हैं। तो ऐसे में अगर आप होल्डिंग कर देंगे तब भी आप प्रॉफिट में रहेंगे। तो अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं प्लीज़ वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।